अगर मैं तांबा पीतल लोहे की बात करूं तो उसमें RIE B.Ed कोयले की खान में छुपा हुआ हीरा है, जिसके रिगार्डिंग ऑफन लोगों को इंफॉर्मेशन नहीं होता है, इसलिए वो RIE regional institute of education और constitute unit of NCERT को काफी अंडर एस्टिमेट कर लेते हैं या फिर इसकी वैल्यू नहीं समझ पाते हैं। RIE B.Ed directly NCERT govern करता है। और जो रिसेंट डेज में आपने सुना होगा न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये हो गया है कि ट्वेल्थ के बाद अब बीएड चार साल का होगा, पीजी के बाद बीएड दो साल का होगा। ये तमाम जो डिबेट उबेट आपको देखने के लिए मिलता है ना, ये सारी चीजें हवा में नहीं आ जाती है मार्केट में, ये कहीं ना तो कहीं पहले किसी इंस्टीट्यूट में फॉलो होता हुआ देखने को मिलता है। या फिर आपने NCERT की बुक देखी होगी तो उस पर देखा करो, शुरुआत में बहुत सारे ऑथर्स का नाम दिया रहता है, उसमें से मेजॉरिटी ऑफ देम अपना रिसर्च वगैरह आप देखोगे NCERT RIE से ही किए हुए होते हैं। और ये जो तमाम न्यू एजुकेशन पॉलिसी में four year two year BEd की जो आप पॉलिसी देखते या सुनते हो, ये सब RIE B.Ed में बहुत ही पहले से होता है। बस होता क्या है कि स्टूडेंट्स ऑफन डिसीजन नहीं लेते हैं। क्यों? क्योंकि पेरेंट्स ने कभी नाम नहीं सुना, पता नहीं कौन सा है, पता नहीं क्या है। उस चक्कर में एक बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट ऑफन स्टूडेंट्स मिस कर देते हैं। ध्यान देना, कंफ्यूज मत हो जाना कि NCERT के साथ New Delhi लिखा है तो इसका मतलब हुआ कि RIE दिल्ली सेंट्रिक कोई बीएड है और उसके कॉलेजेस दिल्ली में होंगे। I repeat, NCERT RIE का एक भी कॉलेज दिल्ली में नहीं है। NCERT में क्या होता है, जो भी बीएड के कॉलेजेस हैं रीजन के हिसाब से इंडिया में डिवाइड है, ठीक है। इंडिया को चार पांच अलग अलग डिवीजन में डिवाइड कर लिया गया है। उस डिवीजन में अलग अलग लोकेशन पर NCERT RIE B.Ed के कॉलेजेस होते हैं। उस पर्टिकुलर लोकेशन पर आपको जाना होगा, वहां हॉस्टल होगा, बहुत अच्छा सा बीएड करने का इंस्टीट्यूट होगा, केवल और केवल teacher education centric institute होगा, वो आपको देखने के लिए मिलेगा। तो बेसिकली है क्या, NCERT RIE में बीएड दो साल का होता है, बीएड एमएड तीन साल का होता है, बीए बीएड चार साल का होता है, बीएससी बीएड चार साल का होता है, एमएड दो साल का होता है, एमएससी एमएड तीन साल का होता है। रिसेंटली पिछले दो तीन सालों में आपने सुना होगा कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये कहा जा रहा था कि बीएड अब चार साल का होगा, चार साल का होगा। तुम्हें क्या लगता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में कोई बात लिखी होती है तो अचानक से हवा में तीर आ जाता है और लिख देते हैं कि चार साल का होगा? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। NCERT में RIE B.Ed में ये चार साल वाला बीएड वगैरह का मॉड्यूल बहुत पहले से चलता है। बस ये कहो कि इनका मॉड्यूल इतने तरीके से कराया जाता है कि उसको पैन इंडिया लेवल पर, ऑल इंडिया लेवल पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी में डाल के इंप्लीमेंट करने की बात की जा रही है या फिर धीरे धीरे किया जा रहा है। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर बीएड एमएड देखोगे, बीए बीएड देखोगे चार साल का होता है, बीएससी बीएड देखोगे चार साल का होता है। ये कोर्स यहाँ पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो फोर ईयर वाला आप सुनते हो ना, यहाँ दसों साल से ये वाला कोर्स होता है। एमएड दो साल का आपको देखने के लिए मिलेगा। इनफैक्ट एमएससी एमएड आप चाहो तो दो पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री तीन साल के अंदर ये कंप्लीट करा देते हैं। बीएड एमएड आपको देखने के लिए मिलेगा, तीन साल के अंदर ये कंप्लीट करा देते हैं। ये सभी कोर्सेज आपको यहाँ देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन since Delhi Bytes BEd entrance exam के लिए ओल्डेस्ट और मोस्ट ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है, तो यहाँ पर फिलहाल RIE में केवल और केवल हम बैचलर ऑफ एजुकेशन बीएड के रिगार्डिंग बात करेंगे। नमस्कार, मैं अभिलाष सिंह, आप मेरे से इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं RIE B.Ed के सभी न्यूज अपडेट और क्वेरीज के लिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर ये यूजर आईडी आप इंस्टाग्राम पर सर्च करें। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टीचर एजुकेशन रिसोर्स करके एक टेलीग्राम ग्रुप दे रखा होगा। टीचिंग फील्ड से छोटा से छोटा इंफॉर्मेशन, कल को आप बीएड करते हो, वहां पर कोई आपको रिसोर्स मटेरियल चाहिए, बीएड पास आउट हो जाते हो, गवर्नमेंट प्राइवेट सभी news update, free paid resource material सब कुछ आपको इस टीचर एजुकेशन रिसोर्स वाले टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगा। Delhi Bytes के बहुत सारे वेबिनार्स होते हैं जहां पर टीचिंग फील्ड के लोग आते हैं, जुड़ते हैं, एक दूसरे को सुनते हैं, समझते हैं, उन सबको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। Delhi Bytes का बहुत सारा सेमिनार होता है, जो Delhi Bytes के एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं उनको वहां पर इन्वाइट किया जाता है। जो भी टीचिंग फ्रेटर्निटी के लोग हैं आते हैं, वहां डिस्कस कर सकते हैं, एक दूसरे को आप सुन सकते हैं कि वो क्या करियर प्लान्स बना रहे हैं, आपको क्या करना चाहिए। उन सभी बातों को सीखने समझने के लिए टीचर एजुकेशन रिसोर्स वाले टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करिए। सभी उससे रिलेटेड न्यूज और अपडेट आपको उस टेलीग्राम ग्रुप में देखने के लिए मिलेगा। एंड
मतलब मतलब?
RIE में बीएड अलग-अलग जोन्स में डिवाइडेड होता है। किसी शहर या इंस्टीट्यूट को एक पर्टिकुलर लोकेशन के हिसाब से आप नहीं करेंगे कि अच्छा मतलब दिल्ली यूनिवर्सिटी का मतलब तो दिल्ली में होता है, बीएचयू का मतलब बनारस में होता है, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का मतलब कि अलीगढ़ में होता है। नहीं, RIE क्या है, ये एक कह लो कि ओवरऑल नेशनल लेवल पर इसका डिजाइन किया गया है। तो इसके जो सेंटर्स है ना, जोन वाइज डिजाइंड है। जैसे RIE Ajmer हो गया, तो RIE Ajmer के अंदर बहुत से अलग-अलग स्टेट्स आते हैं। अब तुम कौन से जोन में आते हो, तुम्हें उसी जोन से बीएड का फॉर्म फिल करना। अब तुम कौन से जोन से आते हो ये कैसे पता चलेगा, ये मैंने वीडियो के एंड में समझाया है कि आप देख लो आप किस स्टेट के व्यक्ति हो। जैसे मान लो दिल्ली स्टेट का व्यक्ति RIE Ajmer वाले जोन में आता है, हरियाणा स्टेट का व्यक्ति RIE Ajmer वाले में आता है, यूपी का व्यक्ति RIE Ajmer में आता है। तो ये मैं अभी वीडियो के एंड में बताया हूं कि आप कौन से जोन में आते हो। तो उसी तरह पूरे इंडिया को ये लोग कवर करते हैं RIE Ajmer के अंडर, RIE Bhopal के अंदर, RIE Bhubaneswar के अंदर, RIE Mysuru के अंदर, NERIE Shillong के अंदर। कहने का मतलब ये है कि टोटल पांच अलग-अलग जोन्स में इंडिया को डिवाइड किया गया है और पूरे इंडिया के अलग-अलग स्टेट्स इन्हीं पांच जोन के बीएड कॉलेजेस में डिवाइडेड है और यहीं पर एडमिशन होता है। और सभी स्टेट्स को अलग-अलग सीट एलोकेटेड है कि इस पर्टिकुलर स्टेट से कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे जो NCERT RIE में जिनको हम एडमिशन देंगे। आप इनके काम करने का तरीका देख लो ना, काम करने के तरीके से ही आपको बात समझ में आ रहा होगा कि क्वालिटी ऑफ इंस्टीट्यूट ये किस तरह का है। इसमें जो सब्जेक्ट्स के ग्रुप फॉलो होते हैं, साइंस पेडागॉजी से या तो हो गया आप, पेडागॉजी का मतलब हो गया जिस भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के आप टीचर बनते हो, जिस भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट से आपकी एलिजिबिलिटी डिसाइड होगी, तो या तो आप साइंस ग्रुप के होगे, या तो मैथमेटिक्स ग्रुप के होगे, या तो सोशल साइंस ग्रुप के होगे, या फिर लैंग्वेज ग्रुप के होगे। तो उसी हिसाब से इन्होंने सीट में डिवीजन यहाँ पर शो कर रखा है कि RIE Ajmer में 55 सीट्स हैं साइंस एंड मैथमेटिक्स ग्रुप में, सोशल साइंस ग्रुप में 55 है। उसी तरह भोपाल, भुवनेश्वर, मैसूरू, शिलोंग में साइंस के और मैथमेटिक्स के सीट डिस्ट्रीब्यूशन ये है। सोशल साइंस और लैंग्वेज ग्रुप में 44, 55, 25, 25 सीट्स हैं अलग अलग RIE के जोन्स में। Exact subject wise, zone wise, pedagogy wise कितने कितने सीट है, इसको मैं दूसरे वीडियो लेक्चर में कवर करूंगा। इन मीन टाइम RIE में बीएड में एलिजिबल होने के लिए ये जरूरी है कि आपने बीए, बीएससी या फिर कोई इंजीनियरिंग के फील्ड या टेक्नोलॉजी के फील्ड में किसी भी फील्ड से आपने डिग्री किया है अपना और ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है, या फिर ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में है, तब भी आप एलिजिबल हो। और मिनिमम रिक्वायरमेंट ये है कि आपके ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स मिनिमम बन रहे हो, तभी आप RIE B.Ed का फॉर्म फिल करने के लिए एलिजिबल हो। और कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जो एससी, एसटी या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, तो इन सभी कैंडिडेट्स को 50% क्राइटेरिया पर 5% मार्क्स का रिलैक्सेशन है। यहां पर मैं रिपीट कर दूं, जो भी अपीयरिंग ईयर में स्टूडेंट्स है, जो भी फाइनल ईयर में स्टूडेंट्स है, उनका एग्जाम नहीं हुआ है और बीएड का एग्जाम होते होते उनका फाइनल ईयर का एग्जाम हो जाएगा, तो वो सभी कैंडिडेट्स भी एलिजिबल हैं। इसमें कमाल की बात यह है कि केवल और केवल एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पर आपका मेरिट नहीं बनता है RIE के बीएड एग्जाम में। इसीलिए देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कि 60% ये कैलकुलेट करेंगे जो आप एंट्रेंस एग्जाम में स्कोर बनेगा आपका उस बेसिस पर, बाकी का 40% जो आपका एग्रीगेट परसेंटेज ऑफ मार्क्स होगा ग्रेजुएशन वगैरह में। ये 40% का एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है इन्होंने समझाया है, लेकिन बेसिक पॉइंट ये है कि एंट्रेंस एग्जाम से सिर्फ और सिर्फ 60% मार्क्स का एरिया ही आपका कैलकुलेट किया जाएगा। अच्छा, अब क्वेश्चन होता है कि ये एग्रीगेट स्कोर क्या है, ये बाकी का 40% कैसे कैलकुलेट होगा? तो NCERT RIE कहता है for BEd obtain total marks of qualifying degree examination out of the maximum marks of qualifying degree examination. Simple सी बात यह है कि ये 40% जो आपका क्वालिफाइंग डिग्री है ना, जैसे कि मान लो तुम अपना ग्रेजुएशन के बेसिस पर फॉर्म भर रहे हो, बैचलर के डिग्री पर फॉर्म फिल कर रहे हो, तो उसमें जो आपका एग्जैक्ट परसेंटेज है ना, उस परसेंटेज को ये कैलकुलेट करेंगे और 40% में कन्वर्ट करेंगे। परसेंटेज को कैलकुलेट कैसे करेंगे? टोटल जितने नंबर का पेपर हुआ, मान लो 1000 नंबर का पेपर हुआ, 600 पाए हो, तो अब तुम्हारे हो गए 60%। इस 60 को ये 40% में कन्वर्ट करके यहाँ पर ऐड कर देंगे और 60% आपके एंट्रेंस एग्जाम के बेसिस पर कैलकुलेट होगा। और ऐसा कुछ हो जाता है कि दो स्टूडेंट्स के सेम मार्क्स आ जाते हैं, टाई हो जाता है, यानी कि 60% 40% कैलकुलेट किया गया और दो ऐसे स्टूडेंट हैं जो सेम मार्क्स पर हैं, तो कैसे डिसाइड होगा कौन आगे है कौन पीछे है? तो टाई के सभी केसेस में टीचिंग एप्टीट्यूड टेस्ट में जो भी आपका स्कोर रहेगा उस स्कोर के बेसिस पर डिसाइड किया जाएगा, या फिर फर्दर डिसाइड किया जाएगा एज के बेसिस पर, जो भी बड़ा होगा उसको पहले प्रायोरिटी दी जाएगी।
अब यहाँ पर ध्यान दो, हम लोग बात कर रहे हैं बीएड के रिगार्डिंग, ठीक है। तो बीएड वाला आता है ग्रुप बी में, इसमें टोटल आपको 80 क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, 120 मिनट का होता है, दो घंटे का पेपर होगा, 80 क्वेश्चंस आते हैं। और ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट बात है ये, आर आई बीएड का पेपर ना ऑनलाइन नहीं होता है। पुराना वाला जो मेथड होता था जिससे ऑफलाइन पेपर होता है, एग्जाम सेंटर पर जाओगे वहां क्वेश्चन पेपर मिलेगा, ओ एम आर शीट मिलेगा, क्वेश्चंस को बबल करोगे, उस वाले मेथड पे आर आई बीएड का पेपर होता है। और पेपर में टोटल तीन सेक्शन आते हैं, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी आता है बीस क्वेश्चंस, ट्वेंटी क्वेश्चंस इंग्लिश के इसमें क्वेश्चंस रहते हैं, टीचिंग एप्टीट्यूड और एटीट्यूड के क्वेश्चंस आते हैं थर्टी क्वेश्चंस, और रीजनिंग एबिलिटी के आते हैं थर्टी क्वेश्चंस, तीनों मिला के हो जाते हैं अस्सी क्वेश्चन। यहाँ पीछे यही बात दिया हुआ है, किसी भी कैंडिडेट का टाई हो जाएगा ना तो वो टीचिंग एप्टीट्यूड वाले सेक्शन का स्कोर आपका चेक करेंगे। तो पेपर टोटल अस्सी क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, ट्वेंटी थर्टी थर्टी का कॉन्फ़िगरेशन डिवाइडेड है। मीडियम ऑफ टेस्ट बुकलेट क्या होगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में क्वेश्चन पेपर आता है। एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा और एक क्वेश्चन गलत कर देने पर आपके सही वाले में से पॉइंट फाइव मार्क्स कट कर दिया जाएगा। एक तरह से कैलकुलेट करें तो वन फोर्थ मार्क्स नेगेटिव हो जाता है अगर आर आई बीएड के पेपर में आप कोई भी क्वेश्चन गलत करते हो तो। Delhi bytes dot in website पर आपको विजिट करना है और ये बिल्कुल नहीं सोचना है कि आर आई बीएड का प्रीवियस ईयर पेपर कैसे मिलेगा। Delhi bytes dot in website पर आओ या फिर गूगल पर Delhi Bytes सर्च कर लो, दोनों केस में सही जगह पर पहुंच जाओगे। Delhi Bytes वेबसाइट पर आने के बाद टॉप में ही आपको शो करेगा मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट पर क्लिक करना है। यहाँ नीचे आओगे तो आपको आर आई बीएड का मॉक टेस्ट दिखेगा। Delhi Bytes केवल और केवल इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आर आई बीएड का मॉक टेस्ट, पीवाईक्यू वगैरह प्रोवाइड करता है। हम इसे ऑनलाइन मोड में आपको अवेलेबल करा देते हैं, सभी कैंडिडेट्स इसको इजीली एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम व्यूअर हो Delhi Bytes पे तो आपको रजिस्टर करना है वेबसाइट पर, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आपको कंप्लीट करना होगा। आपके मेल आईडी पर एक लिंक आएगा, उस लिंक पर क्लिक करोगे तो वेबसाइट पर आप रजिस्टर हो जाओगे। वापस अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ फिल करके वेबसाइट पर आपको लॉगिन कर लेना है। सिंस मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड हूं तो लॉगिन कर ले रहा हूं। लॉगिन करने के बाद मैं वेबसाइट में अंदर जाऊंगा, व्यू ऑल मॉक टेस्ट, यहां पर आपको शो करेगा आर आई बीएड का मॉक टेस्ट। यहाँ पेज टू पर आ जाओ आप, जब पेज टू पर आओगे तो ये देखो R I B Ed entrance show कर रहा है। इस पे व्यू मोर पर क्लिक करो और यहाँ पर आर आई ई के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर 2022 में जो आया था फ्री ऑफ कॉस्ट सभी के लिए अवेलेबल है। फ्री पर क्लिक करो और आराम से जाके पेपर को पूरा प्रैक्टिस करके समझो कि आर आई बीएड में क्या आया था, सो that exam को लेकर आप वैसे ही प्रिपेयर्ड हो। सारा क्वेश्चन एकदम सब कुछ यहाँ चेक करके इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा, एक्सेप्ट द लैंग्वेज सेक्शन क्योंकि वो इंग्लिश में आता है, ठीक है। तो सभी क्वेश्चन यहाँ पर आप इंग्लिश हिंदी में देखकर अपना फिनिश पर क्लिक कर सकते हो। मॉक का मॉक भी हो जाएगा, स्कोर कार्ड देख के ये भी पता चल जाएगा आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, और प्रीवियस ईयर पेपर का आपको बहुत अच्छा एक्सपोजर भी हो जाएगा। फिर आपको करना क्या है, चैनल के प्लेलिस्ट में जाना है, वहां पर नुपुर मैम का टीचिंग एप्टीट्यूड करके एक प्लेलिस्ट होगा। इस प्लेलिस्ट में बीएड एंट्रेंस एग्जाम के हिसाब से पूरा पूरा टीचिंग एप्टीट्यूड का सेक्शन डिजाइंड है।
आपको क्या करना है, इस प्लेलिस्ट में जाना है, टीचिंग एप्टीट्यूड के सभी लेक्चर्स को एक बार नहीं देखना है, चार से पांच बार देख लो, एकदम वीडियोस रट जाने चाहिए। डायरेक्ट डायरेक्ट एग्जाम में आपको टीचिंग एप्टीट्यूड का क्वेश्चन इन वीडियो लेक्चर से आता हुआ देखने के लिए मिलेगा। थोड़ा सा सिलेबस समझ लेते हैं। बेसिकली देखो, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी में RIE का जो सिलेबस है, वैसे तो आप वो वेबसाइट पे जो मैंने दिखाया वहां पर प्रीवियस ईयर पेपर जाके खुद भी समझ सकते हैं, लेकिन लैंग्वेज वगैरह में ये लोग करते क्या, इडियम्स, टेंसेज, आर्टिकल्स, ग्रामर के कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं, सिनोनिम, एंटोनिम, ये सारी चीजें पूछते हैं। टीचिंग एप्टीट्यूड का नुपुर मैम का पूरा प्लेलिस्ट मैंने शो किया, जहां पर इंट्रापर्सनल, इंटरपर्सनल स्किल्स, ये सारी चीजें पूछते हैं। और रीजनिंग में ध्यान देना, ये वर्बल रीजनिंग के साथ साथ नॉन वर्बल रीजनिंग भी पूछते हैं। नॉन वर्बल रीजनिंग क्या होता है, जैसे मान लो दो फिगर बना हुआ, मान लो Delhi Bytes का लोगो है, अब इस लोगो को अगर मैं यहाँ पर मिरर रख दूं तो इसका उल्टा इमेज कैसा बनेगा। नॉन वर्बल, वर्बल दोनों रीजनिंग के क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलते हैं। एक बार आप एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हो तो कुछ भी आपको RIE के वेबसाइट पर डायरेक्टली देखने के लिए नहीं मिलेगा। जो भी, जिस भी जोन से आप अपना क्वालिफाई किए हो उस पर्टिकुलर जोन के वेबसाइट पर आपको अपना नाम देखने को मिलेगा और उसी पर्टिकुलर जोन के वेबसाइट पर ही आपको मेरिट लिस्ट देखने के लिए मिलेगा। RIE के सभी अलग-अलग जोन्स का अलग-अलग वेबसाइट है, मैं आपको आपके स्क्रीन पर शो कर दे रहा हूं। देखो ये है RIE का मेन वेबसाइट, जहां से कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन फॉर्म वगैरह मान के चलो कि जून के मंथ में फिल होगा RIE B.Ed का फॉर्म, ये सारा कुछ यहाँ पर शो हो रहा है। उसी तरह देखो सभी रीजन्स का अपना अलग-अलग वेबसाइट है। RIE Ajmer का अलग है, RIE Bhubaneswar का अलग है, आ, उसी तरह फिर RIE Bhopal का अलग है, भुवनेश्वर का अलग है, मैसूरू का अलग है, और ये रहा आपका नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का शिलोंग का। आते हैं आपके स्कॉलरशिप वाले मॉड्यूल पर। देखो अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको आर्थिक रूप से कमजोर है, उसके पास पैसा नहीं है RIE का भी फी अफोर्ड करने के लिए, तो तमाम ऐसे स्टूडेंट जो RIE के हॉस्टल में रहते हैं ना, उन सभी स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप के फॉर्म फिल करने की एलिजिबिलिटी फुलफिल होती है। अगर वो हॉस्टल में रहते हैं तो स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और देख लो कि ये स्टेट और यूटी ऑफ डोमिसाइल कैसा डिसाइड होता है। जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में बताया कि आप कौन से जोन से आते हो, क्या-क्या टर्म्स कंडीशन है, ये बात यहाँ पर शो कर रहा है कि आप किस जोन के स्टूडेंट हो, क्या आपके पास लीगल पेपर्स होना चाहिए, बाकी किस किस स्टेट से हो आपको जोन मैं शो कर दे रहा हूं। उदाहरण के तौर पर कोई RIE Ajmer का है तो देखो कि वो कैंडिडेट दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश, जयपुर, जम्मू एंड कश्मीर, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, यहाँ का स्टूडेंट RIE Ajmer के अंडर आता है। उसी तरह आप देख लो कि आप कौन से स्टेट से आते हो, अंडमान निकोबार आइलैंड, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, बंगाल, ये सब लोग RIE Bhubaneswar के अंदर आते हैं। तो यहाँ पर ये लीगल रिक्वायरमेंट्स हैं, इन लीगल रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से डिसाइड होगा कि आप कौन से पर्टिकुलर स्टेट के डोमिसाइल वाले व्यक्ति हो और उस पर्टिकुलर स्टेट का जो RIE का जुरिस्डिक्शन होगा उस पर्टिकुलर RIE के जुरिस्डिक्शन में के अंडर फिल करोगे। यहाँ पर हरियाणा में रिसेंटली एक नया इंस्टीट्यूट इंक्लूडेड है S I A S T E, ये भी RIE से ही अपना एडमिशन ले रहा है, लेकिन ये डायरेक्टली RIE के अंडर नहीं आता है। लेकिन यहाँ पर भी टीचिंग का मॉड्यूल हरियाणा गवर्नमेंट बहुत अच्छे से डेवलप करने की कोशिश कर रही है, तो वो लोग भी बेसिकली RIE के बेसिस पर ही लेते हैं। हॉस्टल फैसिलिटीज RIE में अवेलेबल है, बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए Campus में ही अवेलेबल है। जो लोग हॉस्टल में रहते हैं उनको स्कॉलरशिप की फैसिलिटी रहती है, तो आप RIE के हॉस्टल के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। फिलहाल के लिए RIE B.Ed को और बेहतरीन ढंग से समझने के लिए चैनल के प्लेलिस्ट में जाओ, RIE NCERT B.Ed 2023 करके एक प्लेलिस्ट होगा। उस प्लेलिस्ट में ये सेकंड वाला वीडियो लेक्चर भी दे रखा होगा, जहां पर RIE B.Ed के प्रिपरेशन क्लासेस आप Delhi Bytes पर ज्वाइन कर सकते हो, आप मॉक टेस्ट भी ले सकते हो श्योर शॉट RIE B.Ed में सिलेक्शन के लिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Delhi Bytes के सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक दे रखे होंगे और इंस्टाग्राम हैंडल का लिंक दे रखा होगा। Do join Delhi Bytes का इंस्टाग्राम, यहाँ पर रेगुलर करंट अफेयर के अपडेट, न्यूज, क्वेरीज, किसी भी एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशन आया, सारा अपडेट आपको Delhi Bytes के इंस्टाग्राम पर देखने के लिए मिलेगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड यस, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सेलेक्ट होना चाहते हो तो लाइफ में अच्छा करने के लिए कोई रिवॉर्ड नहीं होता। Don't do your best, don't do your best, simply do whatever it takes. Subscribe Delhi Bytes, stay tuned, stay updated, do comment your views. God bless you all and have a nice day.